Welcome back to my channel Techwizer. आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा laptop या Desktop का Screen Recording कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम ब्राउज़र में जाएंगे, गूगल में, और सर्च मारेंगे OBS studio. ये एप्लीकेशन का नाम है, हम इसे सर्च करेंगे, डाउनलोड करेंगे और इंस्टॉल करेंगे। तो मैं ऑलरेडी इसे डाउनलोड कर, कर चुका हूँ, तो सीधे मैं इंस्टॉल करके दिखा रहा हूँ। और डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप भी इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेंगे। तो मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ, तो इसे सीधा इंस्टॉल करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो इस पर डबल क्लिक करके डाउनलोड फोल्डर पर डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है, नेक्स्ट कर लेना है, नेक्स्ट कर लेना है और इंस्टॉल होने लगा है। इंस्टॉल होने देते हैं। तो आप इंस्टॉल कर डाउनलोड करने से पहले आपको देखना है कि आपका laptop या Computer कितने बिट का है, थर्टी टू बिट या सिक्सटी फोर बिट, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको डाउनलोड करना है। अगर ऑपरेटिंग सिस्टम आपका Computer थर्टी टू बिट का है तो थर्टी टू बिट का ही आपको डाउनलोड करना है। तो इसे इंस्टॉल होने देते हैं, एक बार इंस्टॉल हो जाएगा तो मैं इसे ओपन करके आप लोगों को दिखाऊंगा। थोड़े टाइम में इंस्टॉल हो जाएगा। आप कोई भी वर्जन डाउनलोड करेंगे तो वो इंस्टॉल नहीं होगा। आपको अपने laptop या Computer पहले कॉन्फ़िगरेशन चेक कर लेना है, सिक्सटी फोर बिट या थर्टी टू बिट, उसके ही हिसाब से डाउनलोड करना है। ये हमारा इंस्टॉल हो चुका है। अब इसे हम फिनिश पे क्लिक करेंगे। अब मैं इसे आपको ओपन करके दिखाऊंगा। इससे क्या होता है, आप अपने laptop या Desktop के स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। जो भी आप काम कर रहे हैं उस पर, या कोई आपके laptop पे ऑनलाइन काम कर रहा है, अब उसको इसको रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो उसे आप इस software के यूज से उसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। या आजकल बच्चों का ऑनलाइन स्टडी चल रहा है तो जो टीचर पढ़ाता है उसे भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो बहुत ही यूजफुल एप्लीकेशन है और थोड़े ही स्टेप्स में ये इंस्टॉल हो जाता है। बहुत बड़ा इसमें प्रोसीजर नहीं इंस्टॉल करने का, तो इजी स्टेप्स हैं। तो ऐसे इंस्टॉल कर लेते हैं। देखिए इसमें बहुत सारे सेटिंग्स हैं। आपको वेबकैम आपके laptop का या Desktop का यूज करना है या इसमें मीन्स हर सेटिंग्स दिए गए हैं, आप अपने अकॉर्डिंग इसको सेट कर सकते हैं। ऑडियो चाहिए आपके इसमें Screen Recording में तो ऑडियो को ऑन कर सकते हैं। आपको वेबकैम से वीडियो निकालना है तो वेबकैम को भी ऑन कर सकते हैं। तो बहुत सारे सेटिंग है इसमें, ए टू जेड आपको इसमें मिलेंगे। तो बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, आप देख सकते हैं इसमें सब ऑप्शन दिखा रहा है।
आपको फुल स्क्रीन करना है या किस रेजोल्यूशन में आपको रिकॉर्ड करना है या आपके स्क्रीन का कुछ पार्ट्स रिकॉर्ड करना है, वो सब इसमें सेटिंग में दिया गया है। तो आप अपने हिसाब से इसे सेट कर सकते हैं और जहाँ चाहिए वहीं का स्क्रीन का एक पार्ट रिकॉर्ड कर सकते हैं। और वो अलग-अलग इसमें एस्पेक्ट रेशियो दिया गया है, आप अपने हिसाब से उसे चूज कर सकते हैं, अपने हिसाब से उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आई होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और ये बच्चों के लिए जो ऑनलाइन स्टडी चल रहा है उनके लिए और भी अच्छा है, क्योंकि सब कुछ आपको रिकॉर्ड करने के लिए मिलेगा और बाद में उसे आप चेक कर सकते हैं। तो thank you so much for watching.